हेलो फ्रेंड्स वेल्कम ट्यू गार्डनिंग इस माय लाइफ चैनल आज हम सिखेंगे कोलियस की कटिंग को ग्रो कैसे किया जाए तूप पहले फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिये और बैल आइकन को दबाना मत भुलियेगा चलो फ्रेंड्स लेट्स पहले हम प्रेंड्स की कटिंग लेंगे चलों आपको मधर प्लांट दिखाते को अब उसको अब साथ में आप एक सीजर पकर लेजेगा हम उसे सीजर से कट नहीं होनी चाहिए यह रहा यह को यह प्लांट है हम आपको दो वराइटी को ग्रो करकर दिखाएंगे इस पर कितन सारे फ्लावर आएं यह जब यह फ्लावर सु ड्राय हो जाएंगे तो हम इसे ग्रो मतलब सीट सहीं जब यह थोड़े बड़े हो जाएंगे तब इससे हम ग्रो करें देखिए मौसम पानी गिने वाला है अभी चलो हम जल्दी-जल्दी से कटिंग ले ले लेते कोलियस की जरूरी नहीं आप इसे 40 डिगरी के एंगल में ही काटे यह देखिए यह को इतना बड़ा ले लेना है ज्यादा बड़ा भी नहीं लेना मीडियम साइज का यह देखिए एक और यहां है एक ग्रीन वाला है हम इसे भी ग्रो करेंगे है कि अब दैखिए है इसकी हम एक कटिंग अभी ग्रो करेंगे कि सबमर्स आये होएं कि अब अगर्री कटिंग कंप करेंगे इसमें एक स्टैम में नहीं तो इसको ग्रोव कर लेंगे चलो फ्रेंस बस इसी को ग्रोव कर लेते हैं क्योंकि उसकी अभी पूरे स्टेम में फ्लावर से भरा हुआ है ज्यादा फ्लावर लेंगे तो इसकी ज्यादा लाइफ नहीं रहेगी इस देखो फ्रेंस इसकी कटिंग है यह देखिए यह यह से रख दी है यह से इसके सीजर से काटा था इसे नीटन क्लीन होनी चीए आप ऐसे कोई सब कंटेनर ले ले जेए और इसमें आपको यह लीफ देख रही होंगी यह मैंने खुद दाली ताकि मेरे पास अभी सॉयल इडिया बहुत काम है तो मैं सिर्फ साइल में ग्रो करूंगा नॉर्मल गार्डन स्वाइल भी आपके पास सोइल कम होता और रिभ्ष को ले लीजैंग बटीजिया तो यह नीचे जाके कंपोस्ट बन रहेगा देखिए यह पर पास वाइल है बहुत कर मेरे देखिए यह इसको हम इसे यह इसके उपर पूर स्प्रैट करके दालेंगे स्प्रैट करके अच्छे से ग्रोव हो जाए अच्छे से च्छेट करके दालेंगे और मिट्ट जादा प्रेस नहीं करना है उपरेस करेंगे तो यह तो यह ताइट हो जाएगी ताइट होने क्योंकि वा ikke बैसे जो हम कुणिंग लगाएंगे कि तो नू रू निकलने बहुत प्राब्लम होगी आप नूट्स निकलने प्राब्लम होगी नूट्स निकलने में प्राब्लम होगी करेंगे हमेनमें असे क Crimson इसे अभी से हम थोड़ा से गीला कर लेंगे आपके पास ऐसे स्प्रे बोटल हो तो आप स्प्रे बोटल से ऐसे से करके और एक ज़रूरी बात आपको जो भी कंटेनर हो इसमें ड्रेनेज होल होना ज़रूरी है पानी बिल्कुल खाड़ा नहीं रहना चाहिए पानी खाड़ा तो हमारी कटिंग गल जाएंगी लेकिया फ्रैंट्स हमारे नी हमने इसे नीचे से पट्टे पूरे खाटा दी उपर उपर के रहने दी है अब हम इसे एक अब छोटी सी देख़ाया पैसे उंगली की मज़त से ऐसे होल कर लीजिए ऐसे दो होल कर लीजिए अब इतने ग्रोग कर लीजिए एक किया ऐसे ज्यादा इससे पुछ ने करना है सेम मेथड इस स्टेंस के साथ परने कि ऐसे ऐसे हलका सा ज्यादा इसको प्रेट ने करना है जैसे मैंने कहा था वैसे हो जाएगा यह देखिए यह हमने लगा दी है यह देखिए अब हम इसे पानी देदेंगे इसमें मॉइस्टर होल रहेगा क्योंकि यह जूसरी वाली सॉइल है यह देखिए अब प्लांट्स के उपर भी थोड़ सा वोटा देखिए यह देखिए यह हमारा प्लांट्स रड़ी है अब हम इसे यहां रखेंगे यह देखिए यह देखिए यहां हम इसे यहां रखेंगे देखो फ्रेंड्स यह हमने तूलसी जो ग्रो की थी इसमें स्प्राउटिंग भी आनी चाले हो गई है चलो फ्रेंड्स अब उसके जो प्रेंड्स बथ का रिजल्स दिखाते हैं अपको यह मैंने इसमें जिखिए यह हमारा चांदनी का प्लांट्स देखिए इसमें भी फूला आने वाले काली आई हैं फ्लावर बड्स देखिए यह देखिए यह हमने ग्रो किया थाब हम इसे निकाल के दिखाते हैं एक हमने वही मैथर्ट से किया था वही सॉइल है यह देखिये यह देखिये कि यह देखिये इसकी रूटस देखिये यह देखिये यह देखिये इसकी रूटस आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा तो उसे प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब करना बिल्कुल मैं भूलेगा ओके फ्रेंड्स बाई थेंक यू फॉर वाचिंग